किसान अब अपनी फसल के पकने की खुशी में गाजर की मिठाई और विभिन्न पकवान बनाने की योजना बना रहे हैं। क्या यह उनकी मेहनत का सही फल है? इस खुशी के साथ यह उनकी फसल की गुणवत्ता को भी दर्शाता है। लेकिन क्या ये उपाय पर्यावरण के इस नए दुश्मन का सामना कर पाएंगे? पक्षियों को भगाने के लिए किसान ने डराने वाले कौवे का उपयोग किया है, लेकिन यह उपाय अब तक प्रभावी साबित नहीं हो रहा है। किसानों को अब और भी उपायों पर विचार करना होगा। क्या उनकी यह खोज सफल होगी? किसान अब एक नई चुनौती का सामना कर रहे हैं। वे यह पता लगाने की कोशिश कर रहे हैं कि गाजर की फसल को कौन नुकसान पहुंचा रहा है। सीसीटीवी कैमरा लगाने का विचार एक आधुनिक उपाय है, लेकिन क्या यह उन्हें सही दिशा में ले जाएगा? इस बीच खरगोश की कहानी भी कुछ कम दिलचस्प नहीं है। उसने अपनी परेशानियों का सामना करने के लिए हाथ में एक रुमाल लेकर अपने परिवार के प्रति अपनी जिम्मेदारियों को निस्वार्थ भाव से व्यक्त किया है। क्या वह अपने परिवार के लिए सही रास्ता चुन पाएगा? एक नई मित्रता का आरंभ हो रहा है। दोस्तों ने तय किया है कि वे मिलकर गाजर उगाएंगे ताकि सभी को खाने के लिए कुछ मिले। यह सहयोग की भावना को दर्शाता है, लेकिन क्या यह सहयोग उन्हें सफल बनाएगा? वीडियो में दर्शाया गया है कि कैसे इंसान और जानवर एक साथ मिलकर शांति से रह सकते हैं। क्या यह एक सकारात्मक संदेश है जो हमें संगठित रहने के लिए प्रेरित करेगा? लेकिन समुद्री डाकू कैप्टन क्रूक की कहानी भी हमें रोचक मोड़ पर ले जाती है। वह अपने खजाने की तलाश में है जो कि गहनों की दुकान में छिपा हुआ है। क्या उसे अपने खजाने के लिए सही योजना बनाने की आवश्यकता है? पुलिस इंस्पेक्टर चिंगम का दृढ़ निश्चय है कि वह डाकू को पकड़ने में सफल होगा। वह हमेशा अपराधियों के खिलाफ खड़ा रहता है। क्या उसकी मेहनत बर्बाद होगी या वह अंततः अपने लक्ष्य में सफल होगा? वीडियो में हास्य और मनोरंजन का तड़का है, जिससे कहानी और भी रोचक बन जाती है। क्या पात्रों के बीच मजेदार वार्तालाप इसे जीवंत करने में मदद करेगा? धन और खजाने की चर्चा में दोस्ती की कमी को दर्शाया गया है। एक दोस्त ने दूसरे से अपने खजाने को छुपाने का उल्लेख किया। क्या यह दोस्ती को खत्म कर देगा? दोस्तों के बीच संवाद और मजाक का माहौल भी दर्शाया गया है। यह दिखाता है कि कैसे दोस्त एक दूसरे के साथ खुलकर बात करते हैं। क्या उनकी यह दोस्ती उन्हें हर मुश्किल में एकजुट रख पाएगी? अंत में वीडियो में एक समय मशीन का उपयोग करके अनपेक्षित परिणामों का सामना करना पड़ा है। यह दर्शाता है कि तकनीक का उपयोग कैसे गलत हो सकता है। क्या हम इस तकनीकी दुनिया को संभाल पाएंगे?